श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते होंगे कि 21 जून 2024 को है वट पूर्णिमा व्रत। दोस्तों, ज्येष्ठ महीने में पड़ने वाली वट पूर्णिमा व्रत का जो महत्व होता है वो बहुत ही बड़ा होता है और इस दिन किए गए किसी भी उपाय का जो आपको फल है वो बहुत ही जल्दी और बहुत बड़ा होकर मिलता है। इसी तरीके से दोस्तों, पूर्णिमा के दिन किया जाने वाला 108 चावल के दाने वाला उपाय है जो कि जो भी व्यक्ति करता है भाई उसकी जो भी मनोकामना होती है वो पूर्ण होती है, उसकी जो भी दुख और परेशानी होती है वो भी दूर होती है, साथ ही में उसका जो भी काम रुका हुआ होता है वह भी काम पूरा होता है और इस उपाय को करने से घर में सुख और शांति भी होती है। और भी दोस्तों बहुत सारे फायदे आपको इस 108 चावल के दाने वाले उपाय को करने से मिलते हैं। और दोस्तों जब बात आ जाए जेठ महीने की इस वट पूर्णिमा व्रत की जो कि 21 जून 2024 के दिन पड़ रहा है, इस दिन अगर आप लोगों ने इस उपाय को कर लिया तो आपको इस उपाय को करने का फल बहुत ही जल्दी और बहुत बड़ा होकर मिलेगा। इसी के साथ में दोस्तों एक ऐसी चीज़ भी है जो कि पूर्णिमा के दिन हम अगर अपने घर में बना लेते हैं तो भाई हमारे घर में सुख और शांति सदैव बनी रहती है, माता लक्ष्मी जी की कृपा भी बनी रहती है। तो भाई ये सारी जानकारी और उपाय जानने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, इसीलिए आप लोग जो है अच्छे से उपाय सुने और इस उपाय को जरूर कीजिएगा और अपने घर में वो चीज़ भी जरूर बनाइएगा जो कि हम आपको बताने वाले हैं। अब दोस्तों ये उपाय भले ही आपने पहले क्यों ना किया हो, पर एक बार और ज़रूर सुन लेना ताकि आप लोग अगर कोई गलतियां भी करते हो इस उपाय को करने में तो वो आप ठीक कर लो, और जब आप अपनी गलतियों को ठीक कर लोगे उपाय को करने में तो भाई आपको जो उपाय का फल है वो बहुत जल्दी और बहुत बड़ा होकर मिलेगा। ठीक है, तो ये बात आप सभी लोग अच्छे से यहाँ पर जानते ही हो। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले समझ लेते हैं कि इस 108 चावल के दाने वाले उपाय को आपको इस वट पूर्णिमा व्रत के दिन कैसे करना है, किसको करना है, किस समय करना है और एक ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि इस दिन आप लोगों को अपने घर में ज़रूर बनाना है। अगर ये आप जानना चाहते हो तो वीडियो को एक बार पूरा देखना और उपाय को अच्छे से समझना। और अगर आप अपनी किसी भी प्रकार की मनोकामना पूर्ण करवाना चाहते हो, दुख और परेशानी से आप लोग छुटकारा पाना चाहते हो या किसी भी प्रकार की आपकी जो भी दुख और परेशानी है या मनोकामना है या कोई काम है तो भाई उसके लिए आप लोग अपना यह वाला उपाय कर सकते हो। ठीक है, और अपनी सुख और शांति के लिए आप अपने घर में एक चीज़ बना सकते हो जो कि हम आपको इसी वीडियो में यहाँ पर बताने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों, इस वट पूर्णिमा व्रत के दिन आप लोगों को जो ये वाला उपाय करोगे ये घर में से किसी एक बड़े सदस्य को करना है। अब वो घर में से जो बड़ा सदस्य होगा वो विशेष रूप से घर की बड़ी माताओं बहनों में से कोई एक होगा। ठीक है, क्योंकि इस वाले उपाय को घर के सभी सदस्यों को करने की जरूरत नहीं है। घर में से अगर कोई एक बड़ा या मुख्य सदस्य भी इस उपाय को करेगा तो उसको इस उपाय को करने का फल मिल जाएगा। पर हाँ, अगर कोई व्यक्ति ऐसा है घर में जो अपनी पर्सनल मनोकामना के लिए, अपनी खुद की किसी मनोकामना के लिए ये उपाय करना चाहता है तो वो बिल्कुल कर सकता है। पर अगर घर की सुख और शांति के लिए आप लोग उपाय कर रहे हो तो घर में से कोई एक ही व्यक्ति करेगा तो भी वो चल जाएगा। ठीक है, तो घर की बड़ी जो माताएं बहनें उनमें से कोई भी एक माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है। पर अगर किसी कारणवश घर में माताएं बहनें उपस्थित ना हो या फिर किसी कारणवश वो ये वाला उपाय ना कर पा रही हो तो फिर घर का कोई बड़ा जो सदस्य होगा, चाहे वो पुरुष ही क्यों ना हो, वह भी फिर ये वाला उपाय कर सकता है। ठीक है, इसके बाद में दोस्तों बात आती है कि इस 108 चावल के दाने वाले उपाय को हमें करना किस समय है, सुबह के समय करना है कि शाम के समय करना है। तो देखो यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि ये वाला जो उपाय है ये आप सुबह के समय भी कर सकते हो और शाम के समय भी कर सकते हो। देखो आप चाहे उपाय सुबह करो चाहे शाम को करो, बस समय का विशेष रूप से आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर सुबह की हम अगर बात करें तो जितना जल्दी हो सकता है आपको उतना जल्दी उपाय को कर लेना चाहिए शिव जी के मंदिर में जाकर। और शाम के समय की बात करें तो भाई शाम के समय छः बजे से लेकर शुरू हो जाता है, जो कि रात आठ बजे तक अभी फिलहाल चल रहा है, ठीक है। तो शाम छः बजे से लेकर या साढ़े छः बजे से लेकर रात आठ बजे के बीच में आप लोग अपना ये वाला उपाय कर सकते हो, ठीक है। तो समय का थोड़ा ध्यान रखा करो, बाकी आप लोग थोड़ा लेट ना होया करो, है ना। तो भाई इस वाले उपाय को आप इन दोनों समय पर कर सकते हो। उसके बाद में ये वाला जो उपाय है ये भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर होगा, आपके घर पर बिल्कुल भी नहीं होगा। इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों इस उपाय की सामग्री क्या है, तो देखो उपाय के नाम में ही आप लोगों को समझ आ रहा होगा कि इस वट पूर्णिमा व्रत के दिन जो हम 108 चावल के दाने वाला उपाय कर रहे हैं, भाई इसमें सबसे ज़रूरी जो चीज़ है वो 108 चावल के दाने ही हैं। पर यही तो सबसे मेन चीज़ है। अब ये 108 चावल के दाने जो हम लेंगे ये कहाँ से लेंगे, खरीद कर लाना पड़ेगा या तो हमें कहाँ से लेना पड़ेगा। तो देखो हम आप लोगों को यहाँ पर बता दें कि जो 108 चावल के दाने हैं, ये चावल के दाने आप लोगों को अपने ही घर से लेना है, बाहर से या बाजार से खरीद कर बिल्कुल भी नहीं लाना है। आपके घर के रसोई घर में चावल उपस्थित हैं, चावल बनते भी होंगे, है ना। तो भाई उन्हीं चावलों में से आप लोगों को 108 चावल के दाने निकालना है, है ना। तो तरीका क्या है वो सबसे पहले आप लोग सुन लो। तो देखो जब भी उपाय कर रहे हो चाहे सुबह या शाम को, तो उसके कुछ समय पहले ही आप लोग जो है अपने दानों को गिनकर रखना, ठीक है। ज़्यादा पहले से गिनकर रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके घर में ही चावल उपस्थित होते हैं। तो आपको करना क्या है, जहाँ पर भी आपके चावल रखे हुए हैं वहाँ पर आपको शुद्ध होकर जाना है, मतलब स्नान करके शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान करके ही जो है उपाय की आपको तैयारी करना है। तो अपने चावल के पास पहुंचना है और उसमें से एक मुट्ठी या एक कटोरी चावल पहले अलग से निकाल लेना है, वहीं आपको गिनते नहीं बैठ जाना है ना। तो पहले अलग से चावल के दाने निकाल लो और उन्हें निकाल कर एक अच्छे से स्थान पर आकर आप लोग बैठ जाओ। बैठने के बाद अब उस चावल की कटोरी में से क्या करना है, या उन चावलों में से आपको एक एक दाना निकालना है। कितने दाना निकालना है, एक एक दाना निकालना है, जो कि कुल मिलाकर 108 होंगे, है ना। तो भाई जो एक एक दाना आप लोग निकालोगे वो क्या देखकर निकालोगे कि भाई ये जो तो दाना हम ले रहे हैं उपाय को करने के लिए, ये दाना टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, कटा पिटा नहीं होना चाहिए, दाग वाला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साबुत चावल का दाना वो होना चाहिए, ठीक है। इसलिए हम आपसे बोल रहे हैं एक एक चावल का दाना आपको छांटना है और अलग रखते जाना है ना। तो भाई इसी तरीके से आपको एक एक दाना निकालते जाना है और अलग रखते जाना है और कुल मिलाकर 108 चावल के दाने आपको गिनते गिनते जो है इकट्ठा कर लेना है, ठीक है। जैसे ही आप लोगों के 108 चावल के दाने अलग रखा जाते हैं, भाई जो बाकी के बचे हुए चावल हैं वो वापस आप वहीं पर जाकर डाल सकते हैं, यहाँ से आप लोग लेकर आए हुए हैं ना। अब ये 108 चावल के दाने या तो आप किसी छोटी सी कटोरी में रख लो या किसी एक कागज़ की पुड़िया में रख लो, ताकि ये चावल के दाने आपके इधर उधर ना हो और आपका उपाय अच्छे से पूरा हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर तो हमारे चावल के दाने ये तैयार हो चुके हैं। एक आठ चावल के दाने यहाँ पर हमारे हमने ले लिए हैं ना। अब इसके साथ में दोस्तों जब अगर आप लोग ये उपाय सुबह कर रहे हो तो और या शाम को कर रहे हो तो भाई आपको क्या सिर्फ उपाय की सामग्री लेकर जाना है या कुछ पूजन सामग्री भी लेकर जाना है? तो देखो हम आपसे हमेशा बोलते हैं कि कोई भी उपाय कर रहे हो तो कभी सिर्फ उपाय की सामग्री लेकर मत जाओ, कुछ ना कुछ पूजन सामग्री भी ज़रूर लेकर जाओ। तो वहीं वैसा ही यहाँ पर भी है कि अगर आप लोग इस वाले उपाय को कर रहे हो, 108 चावल के दाने वाले उपाय को कर रहे हो सुबह के समय, तो भाई आप लोगों को कम से कम एक लोटा जल ज़रूर लेकर जाना है। एक लोटा जल के अलावा जो भी आपकी पूजन सामग्री है वो सारी चीज़ें लेकर जा सकते हो, पर कम से कम एक लोटा जल तो लेकर जाना ही जाना है, ठीक है। वहीं अगर हम शाम के समय की बात करें तो भाई शाम के समय आप लोग जल तो ज़्यादातर लेकर नहीं जा सकते हो, तो भाई आप लोग चाहो तो अपनी पूजन सामग्री लेकर जा सकते हो, या तो एक गोल बाती का शुद्ध देसी गाय का घी का दीपक तैयार करके लेकर जा सकते हो। वो जो दीपक होगा वो दोस्तों वो आटे का होगा, ठीक है। उसके अंदर गोल बत्ती रखोगे और शुद्ध देसी गाय का घी डालोगे, ठीक है। और इस तरीके से आप लोग अपना ये जो दीपक है इसे तैयार कर लोगे, है ना। तो ये दीपक तैयार कर लेना आप लोग और अपने उपाय की जो भी सामग्री है वो सारी चीज़ें लेकर आप लोग पहुंच जाना अपने ही घर के पास में जो शिव मंदिर है वहां पर, है ना। वहां पर पहुंचने के बाद आप लोगों को क्या करना है, तो अपने ही घर के पास में जो शिव मंदिर है वहां पर आप लोगों को जो है ये उपाय की सामग्री लेकर पहुंच जाना है। चाहे सुबह उपाय कर रहे हो चाहे शाम को प्रदोष काल में उपाय कर रहे हो, भाई उपाय की जो विधि है वो एक सी ही रहेगी, कोई भी इसमें बदलाव नहीं रहेगा, ठीक है। बस अगर सुबह के समय उपाय कर रहे हो तो पहले जाकर आप लोगों को अपना एक लोटा जल चढ़ाना है, जो भी पूजन सामग्री लेकर आए हो उसे यहाँ पर शिवलिंग के ऊपर आपको चढ़ा देना है। वहीं अगर शाम के समय गए हुआ तो भाई सबसे पहले आप लोग अपना वह दीपक जाकर जलाओगे। ये दीपक को आपको घर से जलाकर नहीं लेकर जाना है, मंदिर में बैठकर ही जलाना है और शिवलिंग के पास में आप लोगों को रख देना है, ठीक है। तो इस दीपक को आप लोगों को जलाकर क्या करना है, शिवलिंग के पास में रख देना है। इस दीपक को रखने के बाद क्या करना है, आपको अपनी उपाय की सामग्री निकाल लेना है और सुबह की जो भी पूजन सामग्री आपकी जैसी हो जाए तो उसके बाद में शिवलिंग के पास में बैठ जाना। कहने का मतलब यह है कि भाई पहले आपको जाकर अपनी पूजन अर्चना करना है, उसके बाद ही में शिवलिंग के पास में बैठकर अपने ये वाला उपाय करना है ना। तो पूजन अर्चना जैसी हो जाए, दीपक लग जाए, जल चढ़ जाए, तो भाई उसके बाद में शिवलिंग के पास में बैठ जाना और बैठने के बाद अपने वह 108 चावल के दाने निकाल लेना, है ना। अब ये जो 108 चावल के दाने हैं ये एक एक करके आपको क्या करना है, इन्हें शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है, एक एक करके चढ़ाना है। ध्यान रखना एक एक करके चढ़ाना है। आपको लग सकता है अभी थोड़ी मेहनत लगे, थोड़ा टाइम लगे, पर ये उपाय ऐसे ही होगा। इस तरीके से अगर उपाय करोगे तो आपको अच्छे से फल मिलेगा, ठीक है। तो क्या करना है, अपने जो 108 चावल के दाने हैं उन्हें अपने सामने निकाल कर रख लो, कटोरी या पुड़िया जिसमें भी लेकर आए हुए उसे खोल कर रख लो। और भाई अपने सीधे हाथ की हथेली से उपाय करना है, मतलब सीधे हाथ की हथेली से ही आपको एक एक चावल का दाना यहाँ पर उठाते जाना है ना। तो करना क्या है, देखो सबसे पहला चावल का दाना आप लोग उठाना और इसे शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है ना। शिवलिंग पर चढ़ाने के बाद आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करना है। क्या करना है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करना है ना। फिर दूसरा चावल का दाना उठाया, फिर शिवलिंग पर चढ़ाया, फिर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कर दिया। फिर तीसरा चावल का दाना उठाया, शिवलिंग पर चढ़ाया, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोल दिया। अब आप लोग समझ रहे हो कि हर चावल के दाने को चढ़ाते समय हमें श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर बोलना है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खाली आप लोग चावल का दाना चढ़ाओगे तो उससे ज़्यादा काम नहीं चलेगा, आपको हर चावल के दाने को चढ़ाते समय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर बोलना है।
इसी तरीके से आपको हर 108 चावल के दाने, मतलब जो जितने भी आप चावल के दाने लेकर आए हुए हो, उन्हें एक एक करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर चढ़ा देना है। और जैसे ही आपका 108वां मतलब आखिरी वाला चावल का दाना आ जाए आपके हाथ सीधा हाथ की हथेली में, जिससे आप लोग शिवलिंग के ऊपर चढ़ाने वाले हो, तो भाई उस चावल के दाने को भी शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर। उसके बाद में भगवान से वहीं पर हाथ जोड़कर आंखें बंद कर कर अपनी वह मनोकामना बोलना जिसके लिए आप लोग अपना यह वाला उपाय कर रहे हो। कब बोलना है? जब आपका 108वां चावल का दाना आप शिवलिंग पर चढ़ा चुके हो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप लोगों को अपने ये 108 चावल के दाने एक एक करके शिवलिंग पर चढ़ाने हैं और आखिरी चावल के दाने को चढ़ाने के बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलने के बाद अपनी वह मनोकामना बोलनी है जिसके लिए आप लोग अपना यह वाला उपाय कर रहे हो, या अपनी वह दुख और परेशानी बोलनी है जिसके लिए आप लोग अपना यह वाला उपाय कर रहे हो, या कोई भी काम है अपनी घर की सुख और शांति के लिए कर रहे हो तो अपनी घर की सुख और शांति के लिए आप भगवान से प्रार्थना करना। जो भी काम हो आपके सब काम होंगे मात्र इस एक 108 चावल के दाने वाले उपाय को करने से। देखो पूर्णिमा व्रत के दिन चावल की विशेष महत्वता होती है और जब यही चावल शिवलिंग के ऊपर चढ़ता है तो हमें उपाय को करने का जो फल है वो बहुत जल्दी और बहुत बड़ा होकर भी यहाँ पर मिलता है। ठीक है, तो जैसे आप लोग यहाँ पर अपनी मनोकामना बोलते हो, भगवान के सामने दो मिनट श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप भी कर लेना। जाप करने के बाद भगवान को धोख देकर भगवान से प्रार्थना और विनती कर कर आप लोग अपने घर पर वापस आ सकते हो और आपका ये वाला उपाय पूरा हो जाता है। ठीक है, इस उपाय को आपको दो बार करने की जरूरत नहीं है, मतलब सुबह और शाम दो टाइम करने की जरूरत नहीं है, एक ही टाइम आप लोग उपाय करोगे, दोनों टाइम नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना। सुबह कर रहे हो तो सुबह करना, शाम को करना है तो शाम को करना, किसी एक ही समय करना है ना, इस बात का आप लोग ध्यान रखना। तो दोस्तों अब हम उस चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं जो कि हमने आप लोगों को यहाँ पर बोला था कि भाई इस दिन आप लोगों को अपने घर में ये चीज़ यहाँ पर बनानी चाहिए। बाकी दोस्तों ये वाला जो उपाय है ये यहाँ पर पूरा हो जाता है। तो दोस्तों वो जो चीज़ है जो कि आपको अपने घर में इस वट पूर्णिमा व्रत के दिन बनानी है वो है दोस्तों चावल की खीर। ये चावल की खीर अगर पूर्णिमा व्रत के दिन, वट पूर्णिमा व्रत के दिन अगर आपके घर में बनती है तो आपके घर में सुख और शांति आने से नहीं रुक सकती है, लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आने से नहीं रुक सकता। ठीक है, तो इसलिए वट पूर्णिमा का दिन बहुत ही विशेष माना जाता है। इस दिन आप लोगों को अपने घर में चावल से बनी हुई खीर ज़रूर बनानी चाहिए, वो भी शुद्ध देसी गाय के दूध से। किससे? शुद्ध देसी गाय के दूध से। भले ही आपके घर ना आता हो तो आप कहीं डेयरी से ढूंढ कर लेकर आएँ, पर थोड़ा सा दूध तो आप लोगों को लाना पड़ेगा। और उस दूध से आप लोग क्या करें, शुद्ध देसी गाय के दूध से खीर बनाएं, शक्कर गुड़ जो भी आप लोग डालते हैं उसे डालकर। और खीर बनाने के बाद आप लोग शाम के समय या जब भी आप खीर बना रहे हैं उस समय सबसे पहले तो अपने घर में जो भगवान विराजित हैं उनको भोग लगाना है, लड्डू गोपाल को भोग लगाना है, शिव जी को भोग लगाना है, सभी भगवानों को भोग लगाने के बाद उस खीर को आपको अपने घर के सभी सदस्यों को देना है। और जैसे ही उस खीर को आप अपने घर के सभी सदस्यों को दे देते हो तो भाई इससे आपके घर में अब सुख और शांति बनी रहेगी। आपके घर में लड़ाई झगड़ा भी होता होगा ना तो वो भी बंद हो जाएगा। इतनी ताकत होती है इस वट पूर्णिमा व्रत के दिन बनाई गई इस चावल की खीर की, है ना। पर बनाना गाय के दूध से ही है और चावल की ही खीर बनाना है, तो इन बातों का आप लोग बस विशेष रूप से ध्यान रखना। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोगों को यह 108 चावल के दाने वाला उपाय 21 जून इस वट पूर्णिमा व्रत के दिन करना है। बाकी दोस्तों अगर इस उपाय को करने में आपको कोई भी दिक्कत, समस्या, परेशानी आती है तो उसे आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।